रही दोस्तों क्याल चाल कैसे आप लोग उमीद आप सब बहुत अच्छे सोंगे पढ़ाई अच्छे चल रही होगी पढ़ाई स्टार्ट करतीजिए डेलेड है इसका मतलब यह निए कि आप इसको हसी मजाक में लेंगे तो मैं आपको इस वीडियो में आपका जो डेलेड फ आपको पढ़ाऊंगा फर्स चेप्टर पर हम डिसकस करेंगे ठीक है देखें फर्स चेप्टर में है क्या सजी वस्तुए तथंदिर जी वस्तुए लिविंग तिंग्स और नॉन लिविंग तिंग्स अब मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि यह आपके कोर्स में क्यों र जैसे पहले आपको टॉपिक तो यह होगा कि इन लिविंग तिंग्स और नॉन verk क्या है सजी वस्तुए न रिवंग तो नेमिट जिश गा है श्चाल का होती हैं ऊबजेक्स क्या होते हैं उसकी क्लासिफिकेशएं यह और लिविंग न लिविंग सजी उनरजिवों में अंत कि ये चीज़े आपके syllabus में क्यों रखी गई है इसलिए रखी गई है कि जब आप एक teacher बनेंगे या बनेंगी तो आप से बच्चे एक तरह तरह के सवाल पूछेंगे तो एक बार आपको रिकॉल करना दिया जाए एक बार आपको दुबारा दोहरा दिया जाए याद करा दिया जाए जो कुछ भी आपने पढ़ा है और जो कुछ भी चीज़ें उनके कारिकुलम में होती है क्लास 1-5 तक आप एक उससे गो थू हो जाए उन सभी चीज़ों को एक बार दोबारा से देख लीजिए ताकि कल को आपके इस टीचर बनने कबाद बच्चा पूछे या बच्ची पूछे तो आप उसको रिप्लाइ कर सेगे तो बिना किसी देरी के हम सुरू करते हैं आपके इस सब्जेक्स को सा पर पहला यूनिट है आपका सजीव वस्तुमें और नेवजीव वस्तुमें बिना त्हीरी के बिना कॉणसेब्स के बिना रटे हुए हम इतना समझेंगे कि देखो जिन वस्तुमें Deshaади सजीव होती हैं ठीक Love जो लिविवि थिंजियक्स के अर्यार सजीवता के जान होने के जिंदा होने की विशेष्टाइन नहीं पाई जाती है वह निर्जीव वस्त्वए गहलाती है अब आप कहेंगी सर आपने तो चुछ टिपिकल वर्ड उस कर दिया सजीवता के विशेष्टाइन चार्क्रिस यह सारे चीज़े क्या होती है तो वह सारे इसमाल पार्टिकल से बना होता है जिसे उत्को का निर्माड होता है और यह को सिकाएं क्या गरते हैं उत्को का निर्माड करती हैं यह उत्काएं मिलके एक अंग का निर्माड करती हैं और यह सारे अंग मिलकर एक अंग संद्रचना बनाती हैं और यह एक आकरित रूप एक इन सब को हटा ये पस आप अपने दिमाग मीतन रखिए कि ये जो सजीव होने के जो गुण है ना दोस्तो ये जिनके अंदर पाई जाती है वो सजीव होते हैं जिनके अधर नहीं पाई जाती वो निर्जीव होते हैं ठीक है तो आप बच्चों के ऐसे explain करेंगे कैसे पहला कि थी वो swim गति करते हैं, so the swim गति करने का मतलब अब आपको इस दीन सब चले तो इसको ये जी सक ये मेरी उंगली है ठीक है अगर मैं ऐसा मोंट कर रहा हूं तो मेरी उंगली क्या कर रही है ज़रू नहीं कि एक अस्थान से दूसरे अस्थान सा चली तो पौधे भी दोस्तों हिलते हैं ठीक है आप फूल देखेंगे फूल जैसे खिलता है ठीक है फूल के अंदर से 20 निकलते हैं इस तो वह क्या होती है गतिमान होती है उनके अंदर कुछ ने कुछ तो मोशन होता रहता है वहीं अगर आप माली यह मोबाइल को रख दीजिए यह में जो पैन है इसको मैं रख दूँ तो यह दस साल के बाद भी इतना इतना ही रहेगा अगर इस पर कोई एक्स्टरनल फोर्स ना लगाया जाए कोई बाहरी अगर बल ना लगाए तो यह अपनी अस्तिति अपनी आवस्ता में बनी रहेगी दूसरा आपका कॉंसेप्ट समय के साथ विरिधी समय के साथ विरिधी हर एक सजीव प्रांट तो यह क्या है सजीव होने के गुड है विसेस्ताइं इंसान हो पेड़ हो पौधे हो यह क्या समय के साथ विरिधी करते हैं विकास भी होता है इनके अंत्रगत विरिधी और विकास थोड़ा से टूपिक है विर्धी का मतलब ऐसे परिवर्तन ऐसे आखड़े जिसको आप माप सकते हैं विकास मतलब जिसे आप एहसास कर से इसे माल लेजे वेट का बढ़ जाना आपके वेट की विर्धी हो गए लेकिन मांसिक विकास का हो जाना यह आपको अनुभाव कराता है कोई चीज उपर नाप क्लिट क्या हुआ उसका सारे के विकास भी हो गया ठीक है चाहिए वो तो डिफरेंट टॉपिक है बट यहां पर आया था विर्धी और विकास तो मैं सोचा कि इसका आंतर बदा दू हाला कि आप इसको साइकोलोजी में जरूर पढ़ेंगे तो उर्जा प्राप्ति के लिए करते हैं यह क सची होने ख है की ओर्जा क अपरक्षाण करने की लिए हम सवसण किरिया करते हैं पेंड भी सास लेते हैं इन्हें पोशड की अवसकता होती है इसे हमें विकारभो हैडरिट होती है वैसे ही पौधो को मैं और लोय क्लिए प्रोघ्त ङाल दूसक्तoveलोग प् यह उसी उत्साजन की प्रकिरिया का हिस्सा है नए जीवों को जन्म देने के लिए प्रजनन की व्यवस्ता होती है इनके प्रकिरिया के अंत्रकत मनुष्य के प्रजनन जानवरों को पत्तों के अंत्र भी होता है बीज का गिरना फिर नए पेंड का निकलना तो यह क्या है यह प्रति प्रति होना बहुत कर सभी प्रस्तितियों में अनुकूलित रहते हैं स्वायम को परिवर्थित कर सभी प्रस्तितियों में अनुकुल तो यह कि सजीवता के लक्षण है यह सारे निर्जीव में नहीं होंगे ठीक है जैसे मालो मैंने बताया कि मोबाइल रख दो तो बढ़ेगा नहीं समय के साथ विरिदी नहीं करेगा उर्जा के लिए सांस नहीं लेता है तो यह सजीवता के गुण हो गया यह क्या होगा भई लिविंग तिंग्स के क्वालिटीज हो गया अब यह इसलिए आपको सलेवस में रखा गया कि कल को आपको बच्चा पूछेगा तो आप उसको ज्यादा से ज्यादा एक्स्प्लेइन कर सेंगे ठीक है जैसे मा इस चीजों को पढ़िए इसमें को ऐसा चीज नहीं कि मैं आपको बता हूँ बस यह करिए कि जितने डीप आप जा सकते हैं जितने प्रस्न निकाल सकते हैं जितने कोश्टन्स निकाल सकते हैं जितने वर्स आप निकाल सकते हैं उसको निकाल लिए याद करिए दिमाग में रहे और बच्चे पूछें तो जवाब देजिए उनको ठीक है सिमिला लेकर निर्जीव वस्तुओं के बात करें तो जिनके अंत्रगत जान नहीं हती जिन निर्जीव वस्तुओं जो जीवित नहीं है अर्थात जिनमें जीवन की विसेश्थाएं अनुपस्तित रहती हैं य वे जीवन के कोई विसेश्कूर जैसे प्रजनन व्रिधी विकास वसन अनुपूलन उत्रदाइत्व गतियादी नहीं करते हैं निर्जीव वस्तुओं जैसे लकड़ी प्लास्टिक लोहा धातू चमड़ा कपास पैन कीबोर्ड यह सारे चीज़ें निर्जीव वस्तुओं जीवन की विसेश्टा हैजिन में अब जीवन की विसेश्टा है ते जिने में कोई विकास नहीं होता स्वता विकास नहीं होता मतलब जैसे मालने कि मोबाइल आप जितना मॉडिफाई करना चाहे खरते रहें तेकिन यह खुद से कुछ नहीं कर पाएगा इनमें कोई संचालन यह गती नहीं होती जब तक कोई बाय है बल ना लगाया जाए कोई भोजन की आप सकता नहीं होती ठीक है भोजन का मतलब जैसे आपको कोई चार्ज तो हमें करना पड़ा देखो बच्चे सवाद पूशेंगे आपसे कि मैडम हमें तो चार्ज करना पड़ेगा मोबाइल तो क्या वह उसके लिए भोजन नहीं वह एक गैजट है उसको इसी मरता नहीं होते है इस सिधर के सवाद पूशेंगे इसमें प्रैजननी रिप्रडुदॉट्शन की सिस्टम सी की नहीं होती है इन cannabis पाइध जीन आधी नहीं होती है जीवितन हों मरेना भी dış एक स्वाकर आ इसको ऑक्वारitter पूशन की सावारेंगा तो उसके लिए रिए उन सभी तो गलत हो जाएगा बोलना कहां से होगा क्या पौधा बोलता है क्या पौधा हसता है नहीं लेकिन एक लक्षड होगा क्या वो है प्रजनन समझ में आ गया इसी तरीके से सवाल आपसे पूछ देगा और आपका निफ्यूस करके आ देंगे तो थोड़ा सा कोश्टन को पढ़ लिए ठीक है तो सजीयों के प्रमुग ल इस तरीके से सवाल आपसे पूछ देगा अब्जेक्टिव में रेकिस्तान में पाया जाने वाले पौधा की पत्तिया होती है रोईदार नुकिली काटे दार स्वरी काटे दार या उप्रूप सभी यह कहां से आया अभी हम इसको देख लेंगे तो हम यहां तक देख चुक सजी वस्तूँं की विश्थता उनकी सवतन सीलता हुती है जिसके माध्यमसर विभी वस्तूँ को समझते है थता बह है उदीपन के प्रतकिया करते है 9 красив कि बिली की पोस्टर के सामने आप दूद रखे तो प्रतकियाён करेगी उद्यपन का मतलब होता है एक ऐसी वस्तू या बाद कर दे, the something which tends you to do an activity, तो वो उद्धीपन या इंगल्स में stimulus कहते हैं, तो अगर आप रखेंगे तो निर्जी ववस्तवे क्या करेंगे, उसके प्रियानुकरिया करेंगे, जबकि सजी ववस्तव अनुकरिया करेंगे, निर्जी ववस्तव अनुकरिया नहीं करेंगे, ठी जो पाचेन किलिया होती है, फृष उसके बाद जो उर्जा बनती है, पूरे सरीर में संचारान होता है, तो यह उसकी विसेस्ता होती है, वरिदी और विकास होता है सजी ववरणy या नियंत्रन, ऀसके सजी ववस्तवें वातावरण के साथ क्या करती है, सं具न tapping यानुकूल है अब यहां समझेगा सजीव वस्तु कि जैसे मनुस्य है तो मनुस्य की निश्चित अकृति है कि वह यह दो पैर है दो हाथ है दो चीज है ठीक है वैसे पक्षी का भी आप एक स्वरूप थोड़ा सा कह सकते हैं निर्जीव में क्या है कोई स्वरूप नहीं कोई बाइक ऐस संग्ठन दोस्तों सजीव वस्तों को बुरिया अबसकता होती ही जैसे भोजन पान लinku सास अक्सिजन इसी सब्सक्राणों सकता होती है इसके विप्रित निर्जी वस्तुओं को कोई आसकता विसेस नहीं होती तो यहां तक आप अंतर समझ गए समझ जाएंगे चलिए स्वासन की किरिया सजी वस्तुओं स्वासन करती है जबकि निर्जी वस्तुओं स्वासन नहीं करती प्रजनन सजयों बस्तों में होती है निर्जीव में नहीं होती है जीवन चक्र सभी जीवों को एक निश्चित आयू होती है था उसके पस्चात मिर्ति हो जाती है एक जीवन चक्र होता है निर्जीवों में ऐसा कुछ विवस्ता नहीं होता है तो यह वो टॉपी के जिसको आ या नहीं है बढ़ा एक बन अपनी ध्यान में आ जागा बस मास्टर बनिए टीचर बनिए और मैडम बनिए शर बनिए और जाके पढ़ाइए बच्चे को और पढ़ाईए जब आप डीलेड में हमेसा कहता हूं जब बीड वालों को पढ़ाता हो तो उनसे कहता हूं कि आपको प्रकृतिक नैचुरल और मैनमेट या फिर आर्टिफिशियल कह सकते हैं नैचुरल का मतलब भाई इससे सांस लेते हैं आप हवा हो गई पानी सूरज रौशनी यह क्या है प्रकृतिक वस्तुए तो जीन वस्तुओं को प्रकृतिक हमें निसुल्ग प्रदान करती है तता जि सकते हैं समाप्त होने वाली वस्तुओं जैसे समाप्त नौ होने वाली जैसे वायू मिटी और उर्जा और समाप्त होने वाली जैसे जीव जन्तु खनीज जल कोईडा एवं पेट्रोलियम आदी बात समझ में आ गई प्रकृतिक वस्तुओं वैसे मतलब जिने हम जीव जन्तु पहले डाइडास्वर हो गड़ता था भी समाप्त हो गया पर लया होगा विलूप्त हो गया ठीक वैसे पेट्रोलियम कल को खतम हो जाएगा कुछ भी चीज़े तो यह सारी वह चीज़े जो समाप्त हो सकती है ना समाप्त होने मिटी हावा सूर की रोश्णी दिन पाधिन भड़ती जा रही है तो यह ऑगाए क्युझा जिनका निर्माण मनुष के द्वारा किया झाता है मंनुष ढॉरा ग़ on her तो यह से नहीं thrilled Star गवा अप्णी वश्णी वे प्रशंच भिडो दमन अ दॉट्ट शूर हो आपके इसे यूनित मैं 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 आप घप राइए मत ऐसा नहीं कि अरे बोरिंग लग रही है बस मैं कहा रहा हूँ कि थोड़ा समय दीजिए आपका एक यूनिट यहीं खतम कर लेते हैं और आपको पता ऐसे अगर छे पांच से च्छे वीडियो देख लेंगे ना खतम हो जाएगा तो 15-20 मिनट तो आप दिया कि दोनों सजीव हैं तो बच्चे पूछ लेंगे मैडम दोनों में क्या समानता है या दोनों क्या अंतर है दोनों कैसे एक दूसरे से भिन है कैसे जूड़े हो तो इस पर थोड़ा सा एक्स्प्लेइन करना पड़ेगा तो तरह पढ़ लेते हैं तेखो पौदे मानों जन्तू के अभिन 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 अंग का मतलब बिना पौधों के मानों का अस्तितों नहीं है हमसे जुड़ा हुआ अभिन हमसे अलग नहीं हो सकता ऐसा अंग है पौधों के बिना मानों जीवन संभाव नहीं है क्योंकि यह जीवन का मूल अधार है ऑक्सिजन हमें और उनके पास अपना अलग अस्तित्व भी है दोनों के बीच अंतर कोशिकाओं अस्तर का गहराए जाता है पौधे और चंतों में कहने का मतलब यह कई तरीके समानता है और कई अंतर है मनुस्य का अभीन अंग है पौधा मनुस्य जो उक्सिजन लेता है वह पौधों के दवारा ही प्राप्त के यह पौधे चोड़ते हैं और वह तब रहता है और असरी थेकिस पे पोधों पर पोधों के बीना जीमनुस्य का स्थित्व नहीं है स्वीकार्ण मुश्किल अब स्वासन दोनों सांस लेते हैं तीसरा उतसरजन जैसे मतला है जो भी बैट तिंस हैं आपके अंदर उसको बाहर निकालना तो उतसरजन की खिरिया वृदि होती है दोनों में तो यह समानता है बता लोगे बच्चोंको डेख लेना जाओ और जाओ जाओ जब बच्चे पूचेगे तब मुझे इक आप्मेंट घरना ठीक है अब इनकी कुछ भिन्यताएं देख लेते हैं, कुछ अंतर देख लेते हैं, यह जो आप पढ़ रहे हैं, इसको पूरा आपको कम से कम देर दो महिने में आपको बच्चों को पढ़ाना वागा, पूरी चीज़े, बट एक बड़ देख लो, रिकॉल कर लो, हाँ, डिफरेंट की बात करें, डिफरेंट अंतर की बात करें, तो गती की बात कर लेते हैं, पौधे और जंतू दूसरों फ्यासरित होता है एक जनवर-दूसरे जनवर फ्यासरित दूसरे Хोड़ हैं झाड़ें कारों एक्सीजन छोड़ेंगे और जंतू आपक्सिजन लेंगे चाड़ेंगे तो यह का साइकल चलता रहता है संद्रचना दोनों की संद्रचना अलग होती है कैसे पौधों की कोशिकाओं में कोशिका भित्ती होती है अन्य संद्रचना जन्तु से बिन होती है जन्तु कोशिकाओं में कोशिका भित्ती नहीं होती तथा पौधों की संद्रचना अलग होती है मनुस्य की हो या जन्तु की ह आपके इस पूरे इस यूनिट का लास्ट वह क्या है पौधो और जनतुओं में अनुकूलन किसी चीज के अनुसार थाल लें किसको उसके अलुसार ढाल लेना है इसी प्रक्रिया को एडॉप्टेशन कहते हैं यह पॉइंट समझ जाओगे आपका पूरा यूनिट किलियर हो जाएगा और इससे सम्बंदित सवाल आएंगे आगे हम सवाल को भी करेंगे ठीक है एडॉप्टेशन क्या होता है देखिए अनुकूलन से तात पर एक किसी पोधे या जन्तु प्रयादियों को मद्द वह परिवर्दन है जिसके माध्यम से वह विशिष्ट वातावरण में अस्तित्व बनाए रखने में सक्षम हो पाता है यह परिवर्दन भहती कि अव्यवारी दोनों प्रकार के हो सकते हैं अब आप नई समझना पड़ेगा देखिए मान लीजे कोई पसू है गाए गाए यहां पे तो पाई जाती है लेकिन का आपको लगता है कि यहीं गाए राजिस्थान में पाई जाती होगी जिसे बकरा ए है क्योंकि वहां की जल्वाई है वहां का वाथ अपर लार्ण के ज्याला है वहां पर गर्मी ज्यादा है कि उससाफ से कर रहे हैं क्योंकि यहां पर पानी पौधों को इसलिए पौधों ने क्या किया वातवर्ण के अनुशार खुद को ढाल लिया इसी को अडाप्टेशन या अनुकूलन कहते हैं अनुकूलन में आपने क्या समझा जन्तू या पौधे में वह परिवर्थन जिसके माध्यम से वह विस्स्ट वातावर्ण में अपना अस्तित्व बनाए रखने में सच्छा मोह पाते हैं समझ में आ गई बहुत अच्छा जन्तूं मे पर अनुकूलन और पोध हैं में अनुकूलन ये दो टॉपिक पढ़ेंगे फिर इस वीडियो को समाप्त करनेंगे जन्तूं में यसे आद्धू कैसे आडाप्टेशन करते हैं इसको समझ में आ रहा झाला और आ interpre कोशिस का इस सब्जेक्स पे पहला वीडियो है और मैं कोशिस करूँगा कि इसको आगे करूँ जैसे मैं आप 5-6 वीडियो आप देख लेंगे आपका पूरा साइन्स खतम हो जाएगा ठीक है एक्जाम से पहले देख रहे हो तो अच्छी बात है अगर आप भी देख लोगे तरशी एक बात है एक बार देखते वजाओ एक्जाम में यहीं से आपको सवाल भी लेगा तो जन्तुओं में और अडप्टेशन क्या होता है अब यहां पे और चीज़ देखिए जैसे पहले के लोगों की कान की पीछे बड़े-बड़े बाल होते थे अभी नहीं है क्योंकि जब यह वह अस्थान होता है जहां पर जन्तुओं की मूल भूता सकताओं की पूर्ति होती है या पूरी होती है अता सभी जीव जन्तुओं रहने के लिए अपने आवास के अनुकूल हो जाते हैं सभी इंसान अपने आवास के अनुकूल हो जाते हैं प्रित्वी पर विभिन प अब इसका कोई नोर्स तो नहीं है बड़ मैं इसको आपको खोशिश करता हूँ कि समझा दूँ हाँ चलिए देखिया का मतलब जासे मैं आपको इंग्जामबल दिया इसका दूसरी जिराफ का गरदन लंबा हो जाना एक concept है कि जिराफ का गर्दन लंबा क्यों हुआ क्यों कि जिराफ जिस जंगल में रहते थे तो वहां पे पेड़ बढ़े हो गया तो उचे पत्तियों को खाने के लिए उनके अपने अपने गर्दनों को खीचना पड़ा इससे जो छोटे गर्दन वाले जिरा कर लिया कि भाई उनकी गर्दने लंबी हो गए दूसरी तरफ उठ के देखेंगे पीट पैसे कुबड़ बना जो रहता है पीट को उच्छों बना रहता है और उठ के पैरों में देखेंगे वह मखमल की तरह गड़े क्यों उनको घर्मियों में चलना है तो उन्होंने अप पैट के साथ डॉगी के साथ आप खुद उसके साथ रहे तो एक आपका करेक्शन उसके साथ बन जाता है वह आपको पहचारने लगता है कि हां यह मेरे मालिक है यह मुझे खत्रा नहीं पहुंचाएगा तो उनके साथ एक मेट्रिक वेबार फ्रेंडली रिलेशन उनके सेर के सामने कोई आजय दो खाजाएगा लेकिन वह उसको पाल लेता है तो एक मनव विज्ञानिक उसके अदर अड़ाप्टेशन आ जाता है तीसरा है दोस्तों वहवरात्मक अनुकुलन वहवरात्मक अनुकुलन का मतलब जब आप किसी प्रस्तितिक अनुसार अपने खाती है कैसे खाती है वह जिस जिगह पर रहती है वहां पर नीम ज्यादा ओगा तो खाने लग जाती है कई बार गाय हो यह भाएंस और अनुकुलन होता है तो जन्तुमें यह अनुकूलन पाय जाती है ठीक है जिस चीज़ के खाने की सकता हो वहां पर मिल रही है तो वह चीज को खाना सुरू कर देंगे इस तरीके से उनके वहवार में परिवत्न होगा यह बिहेविरल अनुकुलन यानि की बिहेविरल एडाप्टेशन यहां पर हो जाता है अब देखते हैं कि पौधों में कैसे उनके बिहेवियर को चेंज होता है और यह इस वीडियो का लास्ट टॉपिक होने वाला है इसके वीडियो समाब था है मुझे बहुत बोर हो गया है लेकिन जरा स्चो एक वीडियो में आपका पूरा एक यूनिट कंप्लीट हो गया ऐसे चार-बांच वीडियो देखेंगे तो आपका एक सब्य हो जाएगा मतलब मैक्सिमम तो मैक्सिमम देंट से दो गंडे में आपका पूरा सब्जेक खतम हो जाएगा और यह थोड़ा सा लेंदी था इसके बाद बहुत इस आएगा वहवरात्म का मतलब क्या होता है कुछ ऐसे पौदे होते जिनके बीहेविर चेंज हो जाते पौद पौदे यह आपको कैसे भई भोजन को प्राप्त करने के लिए बोचन के लिए उसका ट्राइब और बोचन के लेकिन आवन हो गया सकते हैं केवल की उसका हो गया पौद में जाल कर नजसर कर। कर रहे हैं प्रजन है नहीं संतानों के विकास है तू उसके जो पौदों के जो बीज होते हैं जो सीड्स होते हैं उसको गिराते हैं या उसको प्रसारित करते हैं जैसे सरसो ही देख लिए सरसो उसके उपर वह मनुक्य बैठी है उसके पैर में लगता है फिरो दूसरी तो इस तरहे से क्या होता एंँ नई सरसो가ती है कई बार हवाय चलती है तो एक बीज दूसरी चाहर सी उड़ता है बात summary करने से सारांस जानने से पहले हम तरह कुछ questions को देख लेते हैं ताकि आपको भी थोड़ा सा light mind हो थोड़ा सा हलका दिमाग हो फिर उसके बाद एक बार summarize करके और यह जो pdf है मैं आपको एक चीज़ फिर से बता दूँ जो pdf है ना वो pdf मैं आपको आपने whatsapp ग्रूप मैं वहां पर आपको भीज दिया करूँगा सजीव जैसे यह सवार हमने देख चुगा है सजीव के प्रमुख लक्षण क्या होते हैं चलिए यहां से mock test होने वरा है इस सब्सक्राइब इस unit में जो आपने पढ़ा हम देखते हैं आपका mock test का सजीव के प्रमुख लक्षण क इक रमुख चलिए जो वस्टुवे जिनके दिन प्रकृतिक द्वारा होता है तो वह क्या कहलाती है प्रकृतिक वस्टुवे कहलाती है यह तो बहुत ही असान था कोई दिक्कत नहीं पाई जन्य पाइजानी होते हैं नूखिली होती है आप्र इस सभी यह तो आमने देख पूछेंगे स्वासन किरिया किसमें होती है वाई दोनों में होती है दोनों सास लेती है सजीव वस्तुवे कहलाती है सजीव वस्तुवे कौन कहलाएंगी जो चल नहीं सकते जो चल नहीं सकते वो सजीव वस्तुवे हैं अच्छा स्वासन किरिया करती है ए भी दोनों इनमें स सजी वग्राइब कम वाने वाली गैस सास लेने के लिए कौन सी इंसान लेता है वह जो नहीं बहीं है वह जो नहीं नाइटरोजन कारबनाइग साइट या ऑक्सीजन तो कौन सा वह जाएगा ऑक्सीजन अख्सीजन प्रित्वी पर पाये पदार्तों को विभाजित किया गया है कैसे सजीवों में या में दोनों में किया गया है मृतकों में तो यानित की इन में यह सभी में इसे ज्यादा सवाल विए यह सब्सक्रांकरता सब्सक्राइब correct? correct निफ्वो में भोजन का संचे होता है हां ये एक थोड़ सा निफसा साइन्स का कुश्षन सा कुश्ट favorable को कौन बता सकता है अध्वो में भोजन का संचे होता है जाहिल Micheal दोरा फ्लोज़़ में बोरा जल दोरा या प्लसर दोरा तो भोजन यानि कि food food मतलब phloem वहीं जल मतलब जायलम जायलम जल को एक दूसरे यह क्या होता है दोस्तों जिसे जड़ से लेके उपर जो जल पहुंचाता है जायलम और भोजन का संचे फ्लोयम दोरा होता था इसको जरा याद कर लेना कोई दिक्कत कोई दिक्कत निहीं उप अधरी लगुतित्र की बात करें तो यह स्वाल कर सकते साधी वुवस्तु निर्जिव वश्तु वफ क्या हैं अच्छर क्या है पौद cinq-ją-dum-ku dire किंब और डोग तो मरुस्तिलि हो जाएगा जलि हो जाएगा कटी हो जाएगा किंब आरगिस्तान करते बाद जहां पर बर्फ किड़ति हैं वह ऽाहां पर गड़ते थे लगोत तरीक कि बात करें उस रख वरस वाँ करते हैं यहां पर ज्यादा वर्षा होती हैं वहां पर पोधे किस तरीके से करते हैं सजीवों के प्रमुक लक्षन का वर्लं करिए पौधों में प्रयोण अनुकूलन किस पकार होता है तो बाइस जंजराशना आत्मक और व्यवरात्मक आपको बताना पड़ेगा जन्तुं मे प्राइवरण अनुकुलन किस पकार होता है जी के जनतु कैसे करते हैं वो बताईए पौधे उम जनतु में अंतर बताईए सजी निर्जी वस्तु के मद्धे अंतर बताईए यह सारे सवाल आप हुआ हैं जो आसानी से आप कर सकते कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं समरी कर ले करेंगे सजीव वस्तु में वे वस्तु में जिनके अंदर सजीव जीवित के विसेस्ताइं जीवित के लक्षण पाए जाते इनकादर जान होती हैं सजीव कहलाती हैं जिनके अंदर यह विसेस्ताइं नहीं पाए जाती हैं जैसे प्रजनन विरिदी मिकास वसन अनुकुलन नहीं पाइजाती है। इसी परकिर्थिक वस्तु में जो निसुल्क प्रकृति द्वरा पाईजाती है। मानोन निरुमित मतलब जिसे जन जीव, प्योलियोम वस्त्युव जिए हो गई, खनीज ये सारे चिसे सारे類 मिंट्य, हवा उर्जा नाल कोरते है वह सेèn स्पनी अपन काया हो दाहित हो गई , equadhoma निरुमित उपनप्यों खृष अ करते हैं प्रादिमान पंगाया है कि और जंतूंंसे प्रःवरडीOS अनुकूलन यको अर पॉधुलां तरीकlı of असलों में और ठीक उसी प्राकार से पॉध्धों में दो तरीके से होते हैं कौन-कॉन से पॉध्धों में अनुकूलन दो प्रकार होते हैं structure wise सनरचनात्मक और वहवरात्मक कुल मिलाके बस यही आपका पढ़ना है कोई दिक्कत पोधों में सनरचनात्मक अनुकुलन और वहवरात्मक अनुकुलन कोई दिक्कत पोधिय अनुकुलन के छेत्र की बात करें कौन कौन से चेतडिविन पौधिया अनुगुलन होता है वहिया, प्रक्र्चिर्टिक मैदानी ज्टटवुमें अनुगुलन। तेमात करते हैं नहीं चीजों को तो बस इतना ही यहीं तक आपका था, rifil house इतना ही। और इस वीडियो को हम यहीं समाब करेंगे। अगले वीडियो में हम आपका unit 4 देखेंगे, unit 4 यहाँ पर क्या है, यहाँ पर unit 4 होगा, ठीक है, unit 4 में का है, भौतिक मापन, भौतिक मापन, class 2 होने वाला है, जिसमें हम भौतिक मापन आपके science का देखेंगे, ठीक है, तो इस तरीके से आप one shot वीडियो इसको देखते जाए कोई पैसा नहीं है आपको पीडियु भेजने का या पीडियुफ लेने का छेफ पा सकते हैं इस तब मुझे फॉलो कर लिए कमेट में बताए कहां प्रेजना है मैं भीज़ दूँगा नीचे एक WhatsApp ग्रूप का लिक होगा आप वहां से जूड़ सकते हैं इस वीडियो में फिलाल इतना ही जब तक खुश रही है पढ़ते रही है आगे बढ़ते रही है जैहिं जय भारत कर दो